अठारह फरवरी का जो रेल रोको अभियान है, ये पूरे देश में चल रहा है। जो किसान मोर्चा ने ये अनाउंस किया है कि हर राज्य में, हर ज़िले में, हर कस्बे में ये जो 18 फरवरी का आंदोलन है, रेल रोको आंदोलन, ये किया जाए। जो किसान दिल्ली बॉर्डर पर नहीं आ पा रहे हैं, वो अपने देश में, अपने राज्य में, अपने गांव के आसपास जहाँ भी ट्रेनें हैं, वो उनको जागरूक करने के लिए किसान मोर्चा ने ये बोला है कि देश में ये दिखा दो कि किसान से शक, बड़ी शक्ति कोई नहीं है। किसान है, जिंदा है, किसान को मूल्य मिल रहा है तो जे देश भी जिंदा है। अगर किसान बिल्कुल डाउन हो गया, ख़त्म हो गया, तो देश भी सरवाइव नहीं कर पाएगा। देखो, ये तो रेल तो किसानों को रोकनी पड़ेगी। अगर रे, अगर सरकार हमारी बात सुनती तो जिस दिन हम इसकी मांग कर रहे थे उसी दिन सुन लेती, या फिर 26 जनवरी में जो ट्रैक्टर परेड रैली करी थी उस दिन समझ लेती। लेकिन सरकार अभी भ्रम में है। सरकार ये सोचती है कि ये एक राज्य का है, ये एक जाति का है। मैं उनसे बताना चाहता हूँ, ये एक देश का Kisan Andolan है, पूरा देश का किसान आंदोलित है। और सरकार को ये भी देखना चाहिए, जहाँ जहाँ भी किसानों की रैलियाँ हो रही हैं, वो एक लाख दो लाख लोगों से कम की कोई भी रैली नहीं है जो अपने खर्चे से, अपने पैसे से वहाँ पे और अपना समय लगा के रैलियों में आ रहा है, क्योंकि वो आज परेशान है। जितने तीन कृषि बिल जो इन्होंने दिए हैं किसानों के लिए, वो काले कानून हैं, उनसे किसान को बहुत बड़ा नुकसान होने जा रहा है। एमएसपी लागू नहीं कर रहे, कहते हैं है देंगे करेंगे, लेकिन किसान चाहता है कि एमएसपी पे कानून बने और ये बनाना चाहिए सरकार को। सरकार जितना लंबा इस आंदोलन को खींचेगी उतना ही सरकार को भी नुकसान होगा। किसान को तो नुकसान हो रहा है क्योंकि वो अपने देश, अपने घर से अपने बच्चों को छोड़ के, यहाँ पे अपने मवेशियों को छोड़ के दिल्ली बॉर्डर पे लाखों किसान है। रेल रोक के बाद का जब हमारी बातें नहीं मानी जा रही तो ये भी एक आंदोलन है, किसान रो, रेल किसानों का रेल रोको आंदोलन है। ये किसान मोर्चा ने 40 संगठन जो लीडर हैं उन्होंने ये डिसाइड किया हुआ है। और इसके लिए अगर किसानों को जो 40 किसान संगठन जो हैं, जो बोला जाएगा वो किया जाएगा। इसके लिए उन्होंने जो अभी प्रोग्राम दिया हुआ है 18 फरवरी का रेल रोको, तो सरकार को ये बताना चाहते हैं कि रेल हम पूरे देश में रोक रहे हैं, तो अब भी समझिए और किसानों की जो भी समस्या है उसको ख़त्म कीजिए, वो सरकार को करनी ही पड़ेंगी। नहीं, रेल रोको आंदोलन भी हमारा शांतिपूर्ण आंदोलन है। हम यहाँ भी शांतिपूर्ण कर रहे हैं और वहाँ भी शांतिपूर्ण रेल रोकेंगे। हमारे यहाँ हिंसा का कोई रोल नहीं है, ना हमने किसान हिंसा चाहा था, ना किसान नुकसान देश का चाहता, वो तो अपने नुकसान के लिए यहाँ पे आया हुआ है। तीन काले कानूनों के लिए यहाँ पे आया। सरकार नहीं सुन रही, सरकार की आंखें खोलनी है, उसके कान खोलने हैं, तो रेल रोक के हम दिखाना चाहते हैं, वो भी शांतिपूर्ण तरीके से। ये नहीं कि भाई हम हिंसा की बात करते हैं, हम हिंसक नहीं हैं। हम रेल रोको आंदोलन में शांतिपूर्ण रेल रोकने का हमारा अभियान है। और देश में हम यही कहते हैं, हर किसान से कहते हैं, किसान मोर्चा हर किसान से यही कहता है कि जो भी प्रोग्राम हमारे होंगे वो शांतिपूर्ण आंदोलन होंगे और हम शांतिपूर्ण आंदोलन करेंगे। देखो, हम ये हम हम कहते हैं कि पूरे देश का किसान, सत्तर परसेंट किसान जो परेशान है वो अपने घर से, उसे सरकार नहीं देखती। हमने यहाँ दो रोड रोकी हुई है गाजीपुर में, रास्ता खोला हुआ है, तो सरकार ने पूरा रास्ता बंद कर दिया, बैरिकेडेड लगा दी, कीले ठोक दी रास्ते में, और जनता को जो परेशान कर रहे हैं वो सरकार कर रही है। किसान किसी को परेशान करने नहीं आया है, वो शांतिपूर्ण तरीके से तीन लाइन पे बैठा हुआ है, लेकिन सरकार ने छह लाइनें रोक दी। तो ये सरकार जो है ये जनता को हमारे विरुद्ध करने की बात करती है, उनको परेशान कर रही है और ये कह रही है कि ये किसानों की वजह से, किसानों ने तीन लाइनों पे अपना डेरा जमाया हुआ है और तीन लाइनें हमने खोली हुई है, सरकार ने छह लाइनें बंद कर दी हैं। ये देश की जनता देख रही है। नहीं नहीं, ये तो जो भी टाइम दिया जाएगा किसान मोर्चे का, जो भी टाइम होगा उस टाइम तक रेल रोको आंदोलन हमारा चलेगा। वो एक घंटे का हो, दो घंटे का हो, दस घंटे का हो, बीस घंटे का हो, हम परेशान हैं। हम भी, हम ही तो, हमारे तो किसान रेल में जाते हैं, वो कोई अलग है, अस्सी फीसदी किसान है, वही तो परेशान हो रहे हैं, वही आज यहाँ पे है। सरकार क्यों गूंगी बहरी बनी बैठी है अपने यहाँ, क्यों ग्यारह बार की वार्ता के बाद बात करना नहीं चाहती, क्यों एमएसपी, अगर ये चाहते हैं इनके मन में बिल्कुल विश्वास है तो एमएसपी कानून की गारंटी क्यों नहीं दे देते ये आज? उसके बाद कहें जी हम बैठना चाहते हैं आप लोगों के साथ में। तो कहीं ना कहीं सरकार के मन में काला है, वो उद्योगपतियों की सरकार है, उद्योगपतियों के लिए बिल आए हैं, उद्योगपति ही इशारे पे ये सारी चीजें हो रही हैं देश के अंदर। आज हमारे गले में अगर फांसी डाल दी गई है, फांसी का फंदा डाला हुआ है इन कानून के द्वारा, हमारे बच्चों का भविष्य खत्म हो रहा है इन कानून के द्वारा, तो हम क्या शांतिपूर्ण आंदोलन करना भी हमारे लिए गलत हो गया? हम अपनी आ, आ, कोई काम, सारे काम छोड़ के यहाँ बैठे हुए हैं, हम, हमें कोई नहीं देख रहा है यहाँ पे। देखो जी, जनता की परेशानी भी है और हमारी भी परेशानी है। अगर घर का एक सदस्य परेशान है तो चारों सदस्य परेशान होते हैं, ये तो आप मानते हो ना। पूरा परिवार परेशान होता है। आज अगर किसान परेशान है तो सब पूरा देश ही परेशान हो रहा है। और ये रेल रोको आंदोलन इतनी बड़ी परेशानी नहीं जितनी परेशानी हम लोगों को हो रही है तीन बिलों से, एमएसपी से। बिहार में मैं कल पटना में था, वहाँ पे मंडियाँ खत्म होगी, वहाँ का किसान रो रहा है, हैं? तो उनके बच्चों का रोजगार नहीं है। एक एक किसान अपना पूरा परिवार जो है, बारह आदमियों का परिवार पाँच बीघे से पाल रहा है, और उसमें भी आप सरकार संज्ञान नहीं ले रही किसी तरीके का। क्या सरकार ये कहते हैं जी किसान आए हमसे, किसानों ने एक कोल की दूरी की बात करी है किसानों से प्रधानमंत्री जी, वो एक कोल की दूरी आज तक पटी नहीं है क्या मीटिंग? अरे जिसके पास जो चीज है वो देगा या हम मांगेंगे? हम तो मांग रहे हैं, हम तो हमें बुलाएं। अरे जो भी इसका सोल्यूशन करना है वो सरकार को करना है। किसान तो सरकार से अपनी मांग रखी हुई है, वो बुलाए ना, किसान नहीं जाता। जब देखा जा, जब बोले कि किसान नहीं आया हमने बुलाया है। आप पूरी वार्ता जो होती है वहाँ पे विज्ञान भवन की, उस वार्ता को आप पूरे देश में दिखवाइए ना कि क्या बातें होती हैं। किसान से जाके वहाँ बातें नहीं होती, किसान बैठा रहता है वहाँ पे चालीस आदमियों का प्रतिनिधिमंडल। ये देश है, ये राजनीतिक हठधर्मी से देश नहीं चलता, ये सभी को साथ लेके चलने से देश होता है। कि जिस आदमी, एक बात बताइए, क्या वकील की परेशानी या शिक्षक की परेशानी, शिष्यों की, ये क्या कहते हैं, बच्चों की परेशानी जो स्कूल के बच्चे हैं, या रोजगार की परेशानी, या किसान की, सबकी परेशानी एक है क्या? सबको एक तरीके से ही चलाओगे आप? आज आज आप देख रहे हो डीजल सौ, पेट्रोल सौ रुपए के आसपास पहुंच गया।
डीजल पेट्रोल और गैस के दाम बढ़ गए हैं।
ये क्यों बढ़ रहे हैं? क्यों? भूख का व्यापार करने वाले, आज जिस चीज की जरूरत है उसी पर रेट बढ़ा रहे हो आप।
इससे इससे परेशान ना जनता।
खाद्य सामग्री आपने बढ़ा दी, तेल सरसों का कहाँ पहुंचा दिया एक महीने में, कितनी महंगाई होगी। उसके लिए अगर कोई आदमी आवाज उठाता है तो वो देशद्रोही हो जाता है। मैं ये कहना चाहता हूं सरकार से कि जनता की भावनाओं को समझे, किसानों की भावनाओं को समझे और इस देश को एक अच्छा माहौल देने की कोशिश की जाए। जो सरकार से किसान बिल मांगे जा रहे हैं, ख़त्म किए जा रहे हैं, उसे ख़त्म करें, एमएसपी लागू करें कानूनी तौर पे, और जो महंगाई दिन पे दिन बढ़ती जा रही है वो जनता के हित में उसे ख़त्म किया जाए, उसे कम किया जाए, उस पर गौर करें प्रधानमंत्री जी। दिल्ली का ही आंदोलन नहीं रहा है, ये एक जाति का आंदोलन नहीं है, ये पूरे देश का आंदोलन और चल रहा है। जो हमारे 40 किसान नेता हैं वो पूरे देश में भ्रमण पे निकले हुए हैं और आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से और जो सोशल मीडिया के माध्यम से, जो और चैनल है वो ना दिखाएं, लेकिन मैं उनका भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि दो-दो लाख की रैलियां हो रही हैं, इतने लोग आ रहे हैं, बगैर अपना पैसा खर्च करते हैं, अपना तेल खर्च करते हैं और नेता। तो ये जन जागरण अभियान जो चलाया 40 लोगों ने, 40 लोगों किसान नेताओं ने जो आगे बढ़ाया है, ये पूरे देश में जो किसान आज की डेट में जाग चुका है उसको और जगाने के लिए हम लोग पूरे देश में अभियान पे जा रहे हैं। देखो, किसान जो यहाँ पे है, आज गर्मी हो गई है तो सब लोग अपने टेंटों में बैठे हुए हैं, क्योंकि दोपहर में गर्मी ज़्यादा हो रही है यहाँ पे, तो रोड पे आपको कम किसान देंगे। सुबह और शाम आप देखो यहाँ पे हजूम लगा रहता है किसानों का, चारों तरफ से ट्रैक्टर रोज यहाँ पे आते हैं, पंचायत चलती है, आप उसमें देखो। तो ये सारे कार्यक्रम हम यहाँ लाखों किसानों की जो हम बताते हैं, जो मीडिया नहीं दिखा रही है, आप दिखाओ ना। गर्मी गर्मी में भी किसान को घुमाओगे, सब लोग टेंटों में बैठे हुए हैं अपने अपने, यहीं पे हैं सब लोग, लाखों लोग हैं यहाँ पे। और जो लोग किसान अभी थोड़ा सा पानी, गेहूं के अंदर पानी वगैरह लगाने के लिए कुछ किसान जाते आते रहते। जो 28 तारीख जो दोहराया गया था वो सरकार ने देख लिया था, वो तो बारह बारह बजे तक इतने लोग आए थे। अब इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए सरकार को भी कि यहाँ पे अब करोड़ों आदमी होगा अगर इस तरीके का कोई भी अभियान उन्होंने चलाने की कोशिश करी तो। भाई, हमारे नेताओं ने टाइम दे रखा है दो अक्टूबर तक का, ठीक है, और ये बोला है तीन बिल वापसी और एमएसपी कानून लागू नहीं होता, इतने घर वापसी नहीं है।
आते जाते रहेंगे जी।
और एक कॉल पे यहाँ पे करोड़ों आदमी हो गए, हम लाखों नहीं बोल रहे, करोड़ों आदमी होंगे अब दिल्ली के हर चोर हर बॉर्डर पर। सरकार इस चीज़ को समझ ले, कोई भी ऐसी चीज़ ना करे जिससे कि किसानों को परेशानी हो, दोबारा से यहाँ पे खड़ा होना पड़े। मैं तो ये कह रहा हूँ आपसे, तीन बिल इतने ख़त्म नहीं होंगे, एमएसपी खत्म कानून नहीं होगा तब तक नहीं जाएगा, साल दो साल दस साल किसान यहीं रहेगा, किसान कहीं नहीं जा रहा, ठीक है, क्योंकि उसे अपने बच्चों का भविष्य देखना है, अपना भविष्य देखना, अपनी जमीन का भविष्य, अपने फसलों की दामों का भविष्य, उसे यहाँ बैठ के वो उसके लिए आया है, यहाँ मौज मस्ती करने नहीं आया किसान। तो उसके लिए ये सरकार कितना भी समय दे, कितना भी समय लगाए, ये किसान यहाँ से जाने वाला नहीं है। ये सरकार को समझना चाहिए और अपनी तरफ से मैं कहूँगा, हमारे जो प्रधानमंत्री है उनको अपनी तरफ से पहल करनी चाहिए, किसानों को बुलाना चाहिए। और मैं तो एक बात और आपसे कहना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री जी को सबसे पहले एमएसपी का बिल जो है, कानून गारंटी जो है, उसको संसद ऑर्डिनेंस लाके पास करके दे देना चाहिए किसानों, और बोलना चाहिए कि आप बिल पे आके हमारे साथ बैठिए, हम किसानों के लिए ये करना चाहते हैं, तब विश्वास होगा। आज तो सरकार का किसानों के बीच में विश्वास खत्म हो गया है और जिस तरह की महंगाई चल रही है उससे जनता के बीच में भी इनका विश्वास खत्म हो गया है। जो भ्रम ये पूरे देश में दिखा रहे हैं वो भ्रम खत्म हो चुका है। इसलिए अब सरकार को सही तरीके से, सही नीतियों से उद्योगपतियों को ना प्रॉफिट देते हुए इस देश के किसान, इस देश के जवान और इस देश की जनता के बारे में सोचना चाहिए। यही सबसे अच्छी चीज़ रहेगी। कह रहे हैं दो अक्टूबर की बात करें, आज हमारे बिल रिफिल कर दें, आज एमएसपी कानून की गारंटी बना दे, हाँ किसान चला जाएगा। लेकिन ये दो साल बाद करेंगे, दस साल बाद करेंगे, किसान नहीं जाएगा वापसी। ये हमारे जो किसान मोर्चा के लीडर्स हैं, किसानों की जो भावनाएं हैं, उनके बच्चों की जो भावनाएं हैं, वो ये हैं, ये सरकार को समझना चाहिए। किसान सरकार से ये कहना चाहता है, तीन बिल वापसी नहीं, इतने घर वापसी नहीं, एमएसपी लागू कानूनी गारंटी नहीं होगी, तब तक किसान वापसी नहीं जाएगा। सरकार को इस मुद्दे पे आके किसानों से बात करनी पड़ेगी, ये कानून वापसी लेने पड़ेंगे, एमएसपी कानून की गारंटी देनी पड़ेगी, उसके बाद किसान इस दिल्ली को छोड़ेगा, छोड़ेगा और तब छोड़ेगा। कोई मतलब ही नहीं होता, कोई मतलब ही नहीं होता। जो आदमी जीरो डिग्री ठंड में रहेगा तो वो गर्मी भी यहीं निकालेगा और बरसात भी यहीं निकालेगा। उसने तो मरने के लिए ठान लिया है, यहीं मरेगा, यहीं पे। जो हमारे 200 किसान यहाँ पे मरे हैं, जो शहीद हुए हैं, उनकी आत्मा ये कह रही है कि किसान यहाँ से वापसी जब जाना चाहिए, उनकी शहादत को हम खराब नहीं होने देंगे। तीन बिल की गारंटी खत्म की जाए, एमएसपी लागू किया जाए, तभी हमारे 200 किसान शहीद जो हुए हैं उनको श्रद्धांजलि मिलेगी सही, और किसान उन्हें श्रद्धांजलि दे के जाएगा। सरकार ने तो कोई श्रद्धांजलि नहीं दी है उन लोगों को, लेकिन किसान उन्हें श्रद्धांजलि दे के जाएगा और ये बिल खत्म होंगे, वही उनकी श्रद्धांजलि होगी। यहाँ अब भी लाखों किसान हैं, सब अपने टेंटों में बैठा है, धूप बहुत तेजी से निकल रही है, सब यहीं आसपास है, कोई दूर नहीं है कोई भी, सब यहीं पे हैं, सब अपने टेंटों में बैठे हुए हैं। या मैं कह रहा हूँ एक कोल की दूरी पे करोड़ों किसान है दिल्ली के। राकेश टिकैत जी किसान नेता, एक कोल, एक करोड़ आदमी दिल्ली के सराउंडिंग होगा। और मिनट भी बता देता हूँ, पाँच मिनट का टाइम पे। लेकिन अगर एक कोल, जिस तरीके से मोदी जी अभी एक कोल पे नहीं आ रहे हैं, लेकिन राकेश टिकैत ने अगर एक कोल कर दी तो ये समझ लेना कि करोड़ों आदमी दिल्ली के बॉर्डरों पे तैनात रहेगा, किसान यहीं पे धरने में बैठेगा।